संसार में हर प्राणी हमेशा सुखी रहना चाहता है फिर भी मनुष्य के दुखी वे एशान्त होने के क्या कारण है? मनुष्य के दुख का कारण है पहला रीजन मनुष्य को दुख क्यों मिल रहा है? इस मनुष्य ने अनित्य को नित्य मान लिया है ये शरीर नित्य नहीं है एक दिन नश्ट होगा तो जब शरीर ही नित्य नहीं है तो शरीर के नातेदार वो भी नित्य नहीं है तो ये शरीर एक दिन छीन लिया जाएगा एक दिन नश्ठ हो जाएगा ये हम सब जानते हैं सब लेकिन इतना बड़ा ज्ञान जानते हुए भी भूले बैठे ये मन मानता नहीं कि मैं मर जाओंगा नहीं मानता भले दूसरे की मौत देख रहे हैं थोड़ी धेर के लिए बेचैन भी होते हैं लेकिन ये नहीं मानते कि मैं मर जाओंगा अपना अभाव स्विकार नहीं सबसे बड़ा धोखा इस जगत को छोड़ कर जाना है इक दिन बंदया है उठ चलना पलट के ओना नहीं मानुष जनम अमोलक बंदया है परत के ओना नहीं रे बंदया पलट के ओना नहीं ना कर मेरी मेरी बंदया एतन मिट्टी दी ढेरी बंदया तेरे मित्रा साथ न देना किसे कम ओना नहीं रे बंदया किसे कम ओना नहीं ये मान अवदेख मिट्टी की देरी है कब छिन जाएगा पता नहीं क्यूं मेरी मेरी कर रहा है क्यूं कहता है ये मेरे मित्र ये मेरे बंदू अरे साथ छोड़ देंगे तुमको वो तेरे कोई काम आने वाले नहीं है तो ये शरीर अनित्य है इस ग्यान को बार बार अपने भीतर बिठाना होगा बुद्धी में बिठाना होगा ये ग्यान नहीं बैठने के कारण ही हमारी आसकती है जगत में अपना अभाव स्विकार नहीं इसलिए आसकत होते जा रहे हैं इस फैक्ट का दर्शन नहीं कर पा रहे तो ये पहला कारण है कि मानव देह मिला देव दुरलब है देवताओं द्वारा अप्राप्य है ऐसे मनुष्य शरीर को पाकर बुद्धिमान मनुष्य को चाहिए कि मृत्यू से पूर्व अच्छी कमाई कर ले अच्छे अच्छे कर्म करके अपने अनादिकाल की बिगडी सुधार ले क्योंकि इसी शरीर से भगवान को जाना जा सकता है ये मौका ये अपॉर्चिनिटी और किसी शरीर में नहीं मिली ये वीडियोज हम आपके द्वारा भेज़े गए प्रश्णों के आधार पर बना रहे हैं आप अपने कमेंस और फीडबैक हमें जरूर दें अगर आपको ये वीडियोज अच्छे लग रहे हैं तो क्रिप्या लाइक्स पर जरूर कुछाएं